बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम प्यारे दोस्तों, कैसे हैं आप सब? उम्मीद है सब खैरियत से होंगे और मज़े मज़े से रोज़े भी अपने रख रहे होंगे। आज माशाल्लाह 12वां रोज़ा भी मुकम्मल हो गया है। तो आज जो है मैं आपके लिए बड़ी अच्छी सी रेसिपी लेके आई हूँ और आज हम बनाएंगे टमाटर की chutney, जिसे tomato ketchup भी कहते हैं। और क्योंकि रमज़ान है, रमज़ान में जो है बच्चे बहुत पसंद करते हैं फ्राइज़ को, समोसे, पकोड़े, ये सारे chutney के साथ खाने में बहुत मज़ा आता है। और मज़े की बात यह है कि जब chutney आपने अपने घर में बनाई होगी तो आप भी खुशी खुशी उन्हें खाने देंगे और आपको अच्छा भी लगेगा। उसमें हमें चाहिए 1 किलो टमाटर, जो मैंने इस तरह 4 पीसेस में काट ली हैं और एक मैं आपको काट के दिखा भी देती हूँ। ये देखें, इस तरीके से हमने टमाटर को काट लेना है 4 हिस्सों में। उसके अलावा हमें चाहिए एक दरमियाना प्याज, मोटा मोटा काट लें क्योंकि बाद में ये बॉईल हो जाएगा, ग्राइंड भी हमने इसको कर लेना है। इसके अलावा हमें चाहिए 2 चाय के चम्मच लाल कुटी कश्मीरी मिर्च, ये रंग के लिए भी होती है। 1 चाय का चम्मच हमें चाहिए नमक। इसके अलावा हमें चाहिए 3/4 कप चीनी, ये आप दे सकते हैं, ये भरा हुआ नहीं है बल्कि थोड़ा सा कम है। उसके अलावा हमें चाहिए आधा कप सिरका। और हमें बाद में इसको गाढ़ा करने के लिए, chutney को गाढ़ा करने के लिए हमें चाहिए 2 खाने के चम्मच हमें कॉर्नफ्लावर, जिसको हम बाद में पानी के अंदर मिक्स करके डालेंगे। इसके अलावा हमें कुछ ड्राई चीज़ें भी चाहिए जिनमें
10 दाने काली मिर्च, 3 लौंग और 2 पीस दालचीनी के।
1.5 गिलास पानी हमें चाहिए। अपनी रेसिपी शुरू करते हैं। हिचकी में हम डालेंगे प्याज, शामिल करेंगे और साथ हम करेंगे 1.5 गिलास पानी। ये देखें, 1.5 गिलास पानी भी इसमें हमने डाल दिया। और अब बारी है इन ड्राई मसालों की। इसके लिए हमें चाहिए, आप मखमल का कपड़ा ले सकती हैं, मैंने ये नेट का पीस लिया है, इसको मैंने वॉश कर लिया है अच्छे तरीके से। आप ये देखें, आप ये सारे मसाले इसके अंदर डाल देंगे और हम इसकी एक पोटली बना लेंगे। पोटली हम इसलिए बना लेंगे क्योंकि हमें ये मसाले जो हैं ये अपनी chutney में सिर्फ इनका जायका चाहिए। तो इस तरह पोटली बना लेंगे आप एक, इस तरह। बेशक आप हल्की सी गिरा लगा लें, इसमें कोई मसला नहीं है। और इस पोटली को आप यहाँ पे साइड पे रख देंगे। अब 15 मिनट के लिए हम इसको बॉईल होने के लिए रख देंगे।
इसको बिल्कुल आप जो है दरमियानी लो टू मीडियम फ्लेम पे आप इसको तकरीबन 15 मिनट तक ढक के रख देंगे और बॉईल करेंगे। 15 मिनट गुजर चुके हैं और अब हम इसको जो है ना 10 मिनट ठंडा होने के लिए रख देंगे। और जी तो ये ठंडा हो चुका है। अब पहले तो आप इसमें से ये पोटली निकाल लें, ये देखें। अब हम ब्लेंडर के अंदर ये टमाटर जो हैं ये ऐड कर देंगे। बहुत ज़्यादा नहीं डालेंगे हम, भर भर के, बस थोड़ा थोड़ा करेंगे और अच्छी तरह उसको ग्राइंड कर लेंगे ताकि बहुत अच्छे तरीके से उसकी प्यूरी बने। ये अच्छी तरह ग्राइंड हो गया है और अब हम इसको छलनी में डाल के अच्छी तरह छान लेंगे। इसके लिए हम चम्मच इस्तेमाल करेंगे। इस तरह आप हिलाते जाएंगे और सारा जूस जो है वो निकाल लेंगे। आप बड़ी छलनी ले लेंगे तो ये जल्दी हो जाएगा स्टेन, और इस तरह विस्कर के साथ इसको हिलाते जाएंगे तो आप ये देखें कि अब बहुत थोड़ा सा इसमें ये पल्प बच गया है, इसको हम वेस्ट कर देंगे। प्यूरी हमारी रेडी हो गई है बिल्कुल। आप देखें माशाल्लाह कितनी सारी प्यूरी है। अब इसके अंदर हम शामिल करेंगे लाल मिर्च, 2 चाय के चम्मच लाल मिर्च, कश्मीरी लाल मिर्च मैंने आपको बताई थी। इसके साथ हम शामिल करेंगे नमक 1 चाय का चम्मच और चीनी 3/4 कप चीनी जो है ये भी इसके अंदर चली जाएगी। अब हम इन सब चीज़ों को 20 मिनट तक हल्की आग पर पकाएंगे। ताकि अब इसको हिला लें और 20 मिनट तक पकाएंगे। अब आप ये देखेंगे कि 20 मिनट गुजर चुके हैं और ये बहुत गाढ़ी हो चुकी है। ये देखें, मैं आपको इसमें डाल के दिखाती हूँ थोड़ी सी। ये देखें, ठीक है, इतनी गाढ़ी हमें चाहिए। अब हम इसके अंदर डालेंगे सिरका। सिरका डाल के हम तकरीबन इसको 2 मिनट तक पकाएंगे। उसके बाद फिर हम इसके अंदर कॉर्नफ्लावर जो है वो शामिल करेंगे।
कॉर्नफ्लावर के अंदर मैंने 3 चम्मच खाने के पानी डाल के इसको मिक्स कर लिया अच्छी तरीके से। और अब हम इसको अपनी केचप के अंदर ऐड करेंगे। इस तरह आपने चम्मच चलाते जाना और केचप के अंदर ऐड करते जाना। अब कॉर्नफ्लावर इसमें डल गया है। अब तकरीबन 2 मिनट तक हम इसको मज़ीद पकाएंगे और हमारी केचप रेडी होगी। आप देखेंगे माशाल्लाह कितना खूबसूरत रेड कलर आ गया इसके ऊपर। तो बिल्कुल हमें परफेक्टली ऐसे ही चाहिए थी। देखो अब हम आग बंद कर देंगे। 2 मिनट पूरे हो गए और हमारी केचप बिल्कुल रेडी है।
जी तो दोस्तों, हमारी केचप तैयार है और उसके साथ मैंने जल्दी जल्दी नगेट्स भी फ्राई कर लिए हैं क्योंकि मेरी बेटी का बहुत दिल कर रहा था खाने को। तो उम्मीद है कि आपको आज की रेसिपी अच्छी लगेगी। आप प्लीज़ इसको ज़रूर ट्राई कीजिएगा और कमेंट बॉक्स में कमेंट करके मुझे ज़रूर बताइएगा कि आपको मेरी रेसिपी कैसी लगी। और मेरे चैनल को जिन्होंने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया ज़रूर कर लीजिएगा और बेल आइकॉन का बटन दबाना मत भूलिएगा ताकि आपको मेरी नई नई रेसिपीज़ मिलती रहें। शुक्रिया।